हलो फ्रेंड्स मेरा नाम है प्रशान पराशर और Glitters फोटे की एक नई वीडियो में आपका स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं आपने ले के आँँ सोन टॉनिक्स की तरव से आने वाले ये चार डिफरेंट डिवाइसेज ये चारो ही automation डिवाइसेज हैं और इन डिवाइसेज से आप अपने appliances on और off कर सकते हैं अपनी lights को dim कर सकते हैं अपने fan की speed को control कर सकते हैं वो भी remotely या फिर अपनी voice command से तो बताऊंगा इस वीडियो में इनके बारे में करूंगा इनके unboxing को चलिए करते हैं कुछ टेक की बात Glitters Info Tech के साथ तो ये है retail packings इन चारो devices की इनमें एक फैन डिमर है एक relay module है एक LED डिमर है और एक fluorescent LED डिमर है और इन चारो की packing एकदम similar है चारो ही corrugated packing में आते हैं और इन सब भी boxes के अंदर आपको इनके corresponding modules मिलते हैं तो ये चारो ही अलग-अलग modules हैं और अगर इनकी build quality की बात करी जाए तो ये चारो ही plastic के बने हो ही हैं और grey और black color के combination में आते हैं और इनके front में इनके connection की markings और LED indicators हैं और इन चारो की back side में इनकी mounting हैं तो सबसे पहले इस relay module की बात करते हैं ये 8 channel का relay controller है और इसका हर channel 10A तक का load ले सकता है ये 220V से लेके 240V के AC current पे काम करता है और इसकी internal memory में आप total 16 scenes को save कर सकते हैं और इसके हर channel के अंदर low voltage control interface है और इस relay module से आप अपने कोई भी appliances को अपने gadget को जो की 10A तक के load का है उसको on और off कर सकते हैं और उसके on और off को आप control कर सकते हैं remotely या फिर अपनी voice command से अब बात करते हैं इसके fan dimmer की ये two channel fan dimmer है इसमें आप दो fans को attach कर सकते हैं और उनको on off कर सकते हैं और उनकी speed को control कर सकते हैं ये fan dimmer maximum 3A का load ले सकता है हर channel के उपर और ये 220V से लेके 240V AC current पे काम करता है 50Hz पे और इसके अंदर भी आप पूरे 16 scenes control कर सकते हैं इसकी internal memory का ही use कर कर और अब next है ये हमारे पास LED dimmer इस module का use करके आप LED lights को dim कर सकते हैं bright कर सकते हैं या उनको on off कर सकते हैं जो ordinary LED lights हैं जिनके अंदर driver inbuilt होता है और 230V पे काम करते हैं वो वाली LED lights इससे आप control नहीं कर सकते हैं मगर जिन LED lights में external controller होता है जैसे कि LED lights होती हैं, down lights होती हैं, street lights होती हैं उनको आप इससे control कर सकते हैं और उनको dim कर सकते हैं उनको on off कर सकते हैं और ये एक 4 channel का LED controller है इससे आप पुरी 4 LEDs A की बार में control कर सकते हैं और इसका हर channel 5 Ampere तक का load ले सकता है और ये 12 से लेके 36 V DC पर काम करता है इसकी internal memory में आप पूरे 40 scene save कर सकते हैं और इसमें तो dimming होती है, बहुत जादा smooth होती है आप 1% तक की dimming भी कर सकते हैं इसके बाद next है ये fluorescent LED dimmer इसका use करके आप fluorescent या फिर LED lights को dim कर सकते हैं और ये एक 8 channel का module है इसमें आप total 8 LED या फिर fluorescent lights को connect कर सकते हैं ये 0 से लेके 10 V तक के dimmingable fluorescent blast को support करता है और 220 से लेके 240 V AC current पर काम करता है ये residential और commercial दोनों lights के लिए use हो सकता है और ये जो son tonics के 4 modules हैं इन 4 modules को आप wifi से connect कर सकते हैं और connect करने के बाद इनको आप अपने web browser से ही configure कर सकते हैं control कर सकते हैं या फिर आप इनकी apps से भी इनको control और configure कर सकते हैं और ये चारो ही modules सभी control system के साथ compatible हैं जो कि TCP IP से work करते हैं और ये चारो ही modules third party controllers के साथ compatible हैं जैसे की Criston, Control4, Extron ऐसे बहुत सारे controllers के साथ ये compatible हैं और इन 4 modules को आप Google Assistant के साथ या Alexa के साथ pair करके इनको अपनी voice command से भी control कर सकते हैं और अगर आपको इन module purchase करने हैं तो आप son tonics की website पे जाके उनको contact कर सकते हैं और इनको purchase कर सकते हैं तो ये थी son tonics के modules की एक वीडियो और मैं ऐसी ही technology और gadgets related videos regular बनाता रहता हूँ अगर आप भी चाहते हैं ऐसी videos regular देखना तो YouTube के ओपर Glitter's Work चैनल को दरूर सब्स्राइब करें और bell icon प्रेस करके all दबाएं ताकि मेरी बनाई वीडियो की notification मिले आपको सबसे पहले और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना गरें फिर मिलूँगा आपको एक नई वीडियो में नई information या नई गैरिट के साथ तब तक के लिए goodbye, take care, जै हिंद, जै भारत